जे मसी की दोस्तों, आज की स्वरगी मन्ह का भाग हमने लिया है पहला पत्रस, उसका पांचवां अध्याय और उसका साथवां वचन. वचन कहता है, अपनी समस्त चिंदा उसी पर डाल दो, क्योंकि वो तुम्हारी चिंदा करता है. धन्यवाद पिता परमेश्वर. तु बताता है हमें कि तु है यहाँ पर हमारी चिंदा करने के लिए, हमसे प्यार करने के लिए, हमारा बोच्छ, जब हम तुछ पर डालते हैं, तो तु हमें विश्राम देता है, धन्यवाद पिता परमेश्र, तु हमारा वाकई हमारा पिता है, सच मुछ हमारा पिता है, य ये वचन हमें याद दिलाता है हमारे पिता की जो सुर्क में है, ये वचन हमें याद दिलाता है उस कुरूस की जब ईशुमसी ने हमसे प्यार किया था और अपने आपको बलिदान किया हमारे लिए, ये वचन हमें याद दिलाता है कि उसको हमारी चंता है, कोई हमारी चंता क करें या ना करें लेकिन एशु हमारी चंता करता है इसलिए जब हम पापी थे तब उसने हमको चुना और हमें प्यार किया और अपना बलीदान दिया अपने हाथों में कीले और कीले चुभुवाई तक हो हमें सुख दे सके हर दुख उसने उठाया तक हम एक पल कभी दुख न उठाएं संसार में सुख के साथ स्वर्ग अपने जीवन को वहतीत करें। दोस्तों याद करिए पत्रस ईश्यमसी का चहता चेला था लेकिन पत्रस में ने भी ईश्यमसी का निकार कर दिया एक बार नहीं तीन बार निकार किया लेकिन उसके बाद भी इश्वमसी को पत्रस की चंता थी वो इश्वमसी से प्यार करता था सोचिए अगर इस धर्ती पर कोई ऐसा है जिसकी आप बात ना मने या इस धर्ती पर कोई ऐसा है जिसका आप इंकार करें क्या वो आपकी चंता करेगा नहीं वो आपसे मूँ फिर लेगा वो आपसे बात नहीं करेगा वो आपके उत्तर का जवाब नहीं देगा लेकिन एश्यू मसी ने पत्रस से इतना प्यार किया कि मुझे मुझे मुड़ों में जिन्दा होकर तिब्रियास जील गए और पत्रस से कहा पत्रस आप मैं तुसे प्यार करता हूँ कि तुम उससे प्यार करता है कि नहीं करता है उसको प्यार का इसास जलाया पत्रस के अंदर जीवन डाला पत्रस को जोती दी पत्रस को ग्यान दिया क्योंकि परमेश्यूर क्योंकि ईश्यू पत्रस की चिन्ता करता है दोस्तों हमारा चंता करने वाला पिता हमारा चंता करने वाला ईशू हमारे साथ हमेशा रहता है हमारे अंदर रहता है इसलिए हमें डरने की कोई बात नहीं है संसार हमारी चंता करे या ना करे लेकिन हमारा ईशू हमारी चंता करता है हमारा प्रभू हमारी चिंता करता है पॉलस जो कि शाओल था और इशू ने उसको छुआ उसको वो जोती दिखाई जिससे उसको देखना बंदो गया संसारी चीजों को देखना उसने बंद कर दिया ऐसी जोती उसकी आँखों में पड़ी लेकिन उस शाओल का मन परिवर्तन इशू मसीने किया और उसको पॉलस बनाया लेकिन उसको यूही नहीं छोड़ दिया इशू मसीने उसकी चिंता थी उसको चिंता थी इसलिए वो हनन्या के पास गया और हनन्या से का कि हनन्या तू जा और पॉलस पर अपना हाथ रख जब तू हाथ रखेगा तो उसको दृष्टी मिलेगी इशू को चिंता है चिंता है हमारी मेरे भाई अगर आप किसी कमजोरी में हैं अगर आप किसी कटनाई में अगर आप किसी दुविदा में अगर आप किसी मुश्किल में, अगर आप किसी परिश्या में हैं, आप किसी आजमाईश में हैं, तो आप बिल्कुल चंता मत करिए, क्योंकि आपकी चंता आपके इश्यू को है, आपकी चंता आपके इश्यू को है, और इसलिए वो स्वर्ग में पिता परमिश्वर के दाइ कर उसको प्रेम दे और उसको आशीश दे येस लौड आज भी आशीशों के बारिश इशू मसी के द्वारा पिता की हम पर हो रही है हम पर हो रही है उसका अनुगरा हम पर हो रहा है उसकी कृपा हम पर हो रही है उसकी दया हम पर हो रही है क्योंकि इशू मसी हमारी चंता करत है हर पलग हर चाहँ इसलिए घबराई ही हमत मेरे भाई घबराई ही हमत धरी हमत परमेश और आपके साथ है इसलिए रूमियो आठ का बत्तिस कहता है कि जब उसने अपने एकलोते पुत्र को नहीं छोड़ा हमारे लिए दे दिया तो वो हमें हर चीज उदारता से क्यों नहीं प्रिश्वाएं और इस समाज में इस अंतिम समय में इस गर्णित जो रवया है जो एटमोस्वियर है उसमें से हम कैसे उसके प्यार को समझें उसी के प्यार को समझें क्योंकि उसी का प्यार हमारे लिए है और किसी का प्यार नहीं है कोई धरती पर मेरे भाई ऐसा नहीं है जो आपसे प्यार करें लेकिन ही शुआसिया आपसे प्यार करता है और उसके प्यार को ग्रहन करिए और उसके प्यार को महत्व दीजिए उसके प्यार की इंपॉर्टन्स को समझिए और उसको कभी मत छोड़िए उसको कभी मत छोड़िए आईए हम प्रात्रा करते हैं पिता परमेशर तू दयालू है तू पिता है हमारा धन्यवाद देते हैं इस सुभा परमेशर अधुत सुख और आशीश और इस वच्छनों के द्वाराएं में हैं एक शक्ती मिली है इस धन्यवाद देते हैं परमेशर धन्यवाद देते हैं पर